वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहूँगा जो क्या है GoMechanic ऐप। अगर आप अपनी कार की सर्विस को लेकर या सर्विस क्वालिटी को लेकर परेशान है तो जी हाँ, आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। GoMechanic के सर्विस स्टेशन पर कार के मैकेनिकल रिपेयर, इंजन रिपेयर से लेकर ए टू जेड पूरा डेंटिंग एंड पेंटिंग तक का पूरा काम किया जाता है। यहाँ पर पीरियोडिक सर्विसिंग होती है, मैकेनिकल रिपेयर्स होते हैं, डेंटिंग पेंटिंग होती है, व्हील केयर, व्हील अलाइनमेंट हो जाता है और साथ ही कार केयर और डिटेलिंग भी हो जाती है। कार के एसी का रिपेयर हो जाता है, जो भी एसी में अगर आपकी प्रॉब्लम आ रही है तो वो भी रिपेयर हो जाएगा और साथ ही टायर्स और बैटरी का भी रिप्लेसमेंट हो जाता है। और अगर आपको इंश्योरेंस क्लेम कराना हो तो वो भी आप यहाँ पर क्लेम करा सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज मुझे ये लगी कि यहाँ पर आपकी ऑथराइज सर्विस सेंटर से कंपेयर करने पर अफोर्डेबल है ये ज्यादा और फोर्टी परसेंट सेविंग्स आपको हो जाएंगी, यानी कि चालीस परसेंट पैसा आपका बच जाएगा। और ऐसा भी नहीं है कि ये पार्ट्स लोकल यूज करते हैं, पार्ट्स ये ओरिजिनल यूज करते हैं, डायरेक्ट डीलर से कॉन्टैक्ट करके बल्क में पार्ट्स लाते हैं तो इनको कम कॉस्ट पे मिल जाते हैं और ये हमें भी कम कॉस्ट पे दे देते हैं। तो पार्ट्स की भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ओरिजिनल पार्ट्स यहाँ पर यूज किए जाते हैं। और अगर आप बिजी इंसान हैं, आपको सर्विस कराने का टाइम नहीं मिलता, तो इसमें सबसे अच्छी चीज आपको मिलती है free door step pickup and deliver, यानी कि अगर आप ऑफिस जा रहे हैं तो आप वहां से पिकअप करा सकते हैं कार, उसका कोई कॉस्ट नहीं लगेगा और चाहें तो वहीं पे डिलीवर करा सकते हैं सर्विस के बाद, या फिर अपने घर पे डिलीवर करा सकते हैं। और ये ओरिजिनल पार्ट्स यूज करते हैं और साथ ही इसमें ट्रांसपेरेंसी बहुत है। अगर आप चाहें तो आप इनके सर्विस स्टेशन पर जाकर अपने सामने ही काम करा सकते हैं, वर्कशॉप के अंदर देख सकते हैं कि क्या काम किया जा रहा है आपकी कार में, जो कि ऑथोराइज सर्विस सेंटर वाले आपको कभी भी अलाउ नहीं करते हैं। और एक चीज मुझे ये अच्छी लगी कि अगर आप यहाँ से सर्विस करा के जाते हैं तो आपको वन मंथ या फिर थाउजेंड किलोमीटर की अनकंडीशनल वारंटी मिलती है, यानी कि उस दौरान अगर आपकी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इनके सर्विस सेंटर पर वो फ्री ऑफ कॉस्ट सॉल्व करवा सकते हैं। अभी रिसेंटली GoMechanic ने अपनी मानसून शील्ड कैंपेन स्टार्ट की है, जिसमें ये आपकी कार को मानसून रेडी बनाते हैं। इसमें आपकी कार का वाइपर ब्लेड रिप्लेसमेंट होगा, कोविड नाइनटीन को देखते हुए इंटीरियर सैनिटाइजेशन हो जाएगा और complete wheel care, wheel alignment और रनिंग एंड पॉलिशिंग कार की की जाएगी। तो इससे आपकी कार मानसून रेडी हो जाएगी। GoMechanic के सर्विस स्टेशन Delhi, Mumbai, Kolkata, सूरत और बैंगलोर जैसे इक्कीस मेजर सिटीज में तो प्रेजेंट हैं ही, और साथ ही अभी इंदौर में भी अपना सर्विस स्टेशन लेके आ रहे हैं, तो ये एमपी के लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी होने वाली है। वेलकम बैक दोस्तों, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई वीडियो के साथ। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं मार्केट की दो सबसे टॉप की 160 सीसी सेगमेंट की बाइक्स के बारे में। और 160 सीसी सेगमेंट, एक सौ one, one fifty CC segment, one sixty CC segment, ये बहुत वास्ट हो चुका है और इसमें बाइक्स डिसाइड करना लोगों के लिए, कस्टमर्स के लिए बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन का काम हो रहा है, इसलिए इसको मैंने डिवाइड करा है 160 और 150। और अभी एक नया कॉम्पिटिटर मार्केट में आया है और वो भी काफ़ी तगड़ा कॉम्पिटिटर है 160 सीसी सेगमेंट में। जी हाँ, आप बिल्कुल सही समझे, मैं बात कर रहा हूँ हीरो की एक्सट्रीम 160R के बारे में और टीवीएस के अपाची RTR 160 4V के बारे में। इन दोनों को कंपेयर करके ये दोनों टॉप की बाइक्स हैं बिल्कुल 160 सीसी सेगमेंट में। जब भी किसी भी कस्टमर के दिमाग में 160 सीसी की बाइक लेने का दिमाग में आता है तो या तो वो RTR का सोचता है या एक्सट्रीम का सोचता है, क्योंकि दोनों ही बहुत बेहतरीन बाइक्स हैं। तो दोनों में से कोई एक आज सिलेक्ट होने वाली है इस comparison के बाद कि ओवरऑल कौन सी बाइक ज़्यादा बेहतर देखने को आपको मिलने वाली है। तो बने रहिएगा वीडियो के साथ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि GoMechanic monsoon protect shield के साथ एक और चीज़ लेके आया है, वो सर्विस है कार वाटर लॉग असिस्टेंट। उसमें अगर आपकी गाड़ी के चलते पानी भर जाता है या बारिश की वजह से गाड़ी स्टार्ट होने में प्रॉब्लम देती है या फिर बारिश की वजह से आप कहीं पे फंस जाते हैं तो इस सर्विस को भी आप अवेल कर सकते हैं। और अपना सर्विस अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए आप nine three triple eight nine three triple eight पर कॉल्स कर सकते हैं या फिर GoMechanic डॉट इन पर जा सकते हैं और लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप जा सकते हैं और चाहें तो इनका ऐप स्टोर से ऑफिशियल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम डिजाइन लैंग्वेज की बात करते हैं। डिजाइन पे मैं ज़्यादा जोर नहीं डालूंगा और ना, ना ही ज़्यादा टाइम वेस्ट करूंगा, क्योंकि डिजाइन लैंग्वेज आपकी एक पर्सनल चॉइस रहती है और पर्सनल ओपिनियन रहती है। सबसे पहली चीज़, अगर ओवरऑल डिजाइन देखा जाए तो आरटीआर का आपको डिजाइन थोड़ा बीफी, मस्कुलर और स्पोर्टी डिजाइन देखने को मिलेगा। जैसी उस पर रेसिंग स्ट्राइप्स हैं, रेसिंग फ्लैग का स्टिकरिंग है, वो थोड़ी स्पोर्ट सेगमेंट में आ जाती है। और वहीं एक्सट्रीम आप देखेंगे तो काफ़ी चंकी और एग्रेसिव, थोड़ी मतलब शार्प कट्स एंड क्रीसेस के साथ ज़्यादा नहीं देखने को मिलती, ओवर चंकी और एग्रेसिव है। दोनों में ही आपको ऑल एलईडी हेडलैम्प मिल जाता है। और रियर प्रोफाइल में सबसे बेहतरीन देखने वाली बाइक है एक्सट्रीम 160R, क्योंकि इसकी जो टेल लाइट है वो स्मोक्ड है, जो कि लोग आफ्टर मार्केट कराते हैं, लेकिन हीरो ने इसको फैक्ट्री फिटेड करके दे दिया है। तो ओवरऑल डिजाइन के मामले में ये एक आपकी पर्सनल ओपिनियन है, जो आपको डिजाइन में बेहतर लगती है वो आप जाके शोरूम से खरीद सकते हैं। अगली चीज पे हम आते हैं, वो है हैंडलिंग। हैंडलिंग की अगर हम बात करते हैं तो जैसा कि मैंने आपको बताया, आरटीआर ज्यादा स्पोर्टी और मस्कुलर है। मस्कुलर का मतलब थोड़ी भारी भरकम, तो आरटीआर का वेट जो है वो भी एक्सट्रीम से ज्यादा है। 9 केजी आरटीआर जो है एक्सट्रीम से भारी है, जो कि इसकी स्टेबिलिटी में ऐड हो जाता है। लेकिन अगर आपको ट्रैफिक में राइड करना है तो एक्सट्रीम आपको ज्यादा फ्लिकेबल, ज़्यादा इजी टू राइड, ज़्यादा लाइट वेट फील होगी, क्योंकि इसमें व्हील बेस की भी कम है आरटीआर के comparison में और इसका वेट भी कम है, तो काफ़ी इजी और शॉर्ट राइडर्स के लिए भी जो बैलेंस करने में जिनको दिक्कत होती है और न्यू राइडर्स के लिए भी, बिगिनर राइडर्स के लिए भी एक्सट्रीम ज़्यादा बेहतर रहने वाली है। हाईवे के हिसाब से अगर आपको चाहिए तो आप आरटीआर ले सकते हैं, अगर सिटी राइडिंग के हिसाब से चाहिए तो हैंडलिंग के मामले में हैंडलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स आपको एक्सट्रीम की ज़्यादा इंप्रेस करेंगी। चलिए अब हम बात करते हैं इंजन की। इंजन की हम थोड़ी सी लंबी बात करने वाले हैं क्योंकि दोनों ही बाइक्स में 160 सीसी का इंजन है, और लंबी बात इसलिए क्योंकि इंजन ही बाइक का दिल है। सबसे पहले हम इंजन स्मूथनेस की ही बात करते हैं। टीवीएस की गाड़ी का नाम सुनते ही, खासकर अपाचे सुनते ही लोग वाइब्रेशन जो है इसका अंदाजा लगा लेते हैं कि वाइब्रेशन कैसे होंगे। तो पहली चीज मैं आपको बता दूं, जो आरटीआर टू वी आती है ना, पुरानी वाली टू वाल्व वाली, उसमें वाइब्रेशंस बहुत ज्यादा हैं। जो फोर वी आई है उसमें कंपनी ने काफी मिनिमाइज कर दी है, उसके comparison में वाइब्रेशंस मिनिमाइज हो चुके हैं। एक्सट्रीम जब मैंने चलाई तो एक्सट्रीम मुझे बेहद स्मूथ गाड़ी लगी, बेहद स्मूथ इंजन लगा। रिफाइनमेंट लेवल और स्मूथनेस लेवल एक्सट्रीम में बिल्कुल टॉप नॉच है। एक्सट्रीम में लेकिन जो प्लास्टिक क्वालिटी है, जो बॉडी के पैनल्स की क्वालिटी है, वो थोड़ी सी लो होने की वजह से उसमें हाई रेविंग पर बजीनेस आती है और फुट पेग्स पर वाइब्रेशन आते हैं। हैंडल बार और मिरर्स पर कोई वाइब्रेशन एक्सट्रीम में आपको नहीं देखने को मिलेंगे। आरटीआर की वहीं बात करते हैं तो आरटीआर में हाई रेव करने पे हैंडल बार और मिरर्स पे थोड़े वाइब्रेशन आ जाते हैं, लेकिन बजीनेस फील नहीं होती क्योंकि आरटीआर के पार्ट्स जो हैं वो टाइटली फिटेड रहते हैं और जो बॉडी पैनल्स की क्वालिटी है वो भी बेहतर देखने को मिलती है। तो रिफाइनमेंट और स्मूथनेस के मामले में दोनों टक्कर की बाइक्स हैं, लेकिन और ज्यादा अगर बारीकी से देखा जाए, अंदर घुस के देखा जाए तो आरटीआर आपको थोड़ी सी ज्यादा बेटर रिफाइनमेंट देगी, क्योंकि आरटीआर के पास सबसे बड़ा एडवांटेज है फोर वाल्व्स और वहीं एक्सट्रीम में टू वाल्व्स आपको मिलते हैं। तो टू वाल्व इंजन थोड़ा सा ज्यादा वाइब्रेशन करता है फोर वाल्व के comparison में।
तो जो आरटीआर है वो हाई रेविंग पर भी उतना ज़्यादा वाइब्रेशन नहीं करती जितना कि एक्सट्रीम करती है। तो आरटीआर में फोर वाल्व का बेनिफिट आपको मिलता है। अगर अब हम ब्रोशर या स्पेसिफिकेशन पेपर जिसको बोलते हैं उससे कंपेयर करें तो आप इंजन के पावर फिगर्स देख पाएंगे। आरटीआर का जो bs6 इंजन है वो 16 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है और वहीं जो एक्सट्रीम का इंजन है वो 15 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है। टॉर्क दोनों का लगभग सिमिलर ही है, 14.1 न्यूटन मीटर्स और 14 न्यूटन मीटर्स। पावर फिगर्स और स्पेसिफिकेशन देख के तो बात हो गई। अब हम बात करते हैं कि आखिर रोड पे चलाने में परफॉर्मेंस कैसा है। तो देखिए, मैंने दोनों गाड़ियां चलाई तो टू वाल्व्स होने की वजह से क्या होता है कि मिड रेंज परफॉर्मेंस आपको बहुत स्ट्रांग मिलता है। कंपनी, जिस भी कंपनी को, हीरो का यही कहना है कि जो हमने बाइक जो है वो डिजाइन करी है वो सिटी के लिए डिजाइन करी है और सिटी में मिड रेंज पंच जो है अच्छा चाहिए रहता है कस्टमर को, राइडर को। मिड रेंज परफॉर्मेंस आपको एक्सट्रीम में बहुत बेहतरीन देखने को मिलता है, यानी कि पूरे रेव बैंड में जो मिड रेंज का है 5000 6000 आरपीएम, इसमें अगर आप एक्सेलरेट करेंगे बाइक को तो एकदम पुल हो जाएगी बाइक। आरटीआर में भी मिड रेंज मिलता है, लेकिन आरटीआर में क्या है कि टॉप एंड में वाइब्रेशन नहीं कर वाइब्रेशन नहीं करती गाड़ी थोड़ी सी। क्या है कि एक्सट्रीम का जो इंजन है वो टू वाल्व होने की वजह से जब आप टॉप एंड में गाड़ी को पुश करते हैं, फुल एक्सेलरेटर देके जो हाई आरपीएम पे रेड लाइनिंग करती है गाड़ी, उसमें क्या रहता है कि बाइक में आवाज़ ज़्यादा आती है इंजन में से और स्पीड का जो एक्सेलरेशन लेवल है वो थोड़ा सा स्लो रहता है। वहीं आरटीआर में ये चीज़ थोड़ी सी मिनिमाइज हो गई है फोर वाल्व होने की वजह से। लेकिन एक्सट्रीम में आपको एक्सेलरेशन ज़्यादा फास्ट महसूस होगा, वो इसलिए क्योंकि इसका पावर टू वेट रेशियो ज़्यादा बेहतर है, 9 केजी आरटीआर से लाइटर है और आरटीआर में जो 9 केजी ज़्यादा है और 1 पीएस ज़्यादा है वो दोनों कॉम्पनसेट हो जाती हैं। अब बात करते हैं हम गियर शिफ्ट्स की। टीवीएस की अपाचे RTR 160 जब मैंने चलाई तो उसमें गियर शिफ्ट्स बेहद स्मूथ थे, इतने स्मूथ थे कि जो गियर शिफ्ट करते में क्लिक साउंड आता है और आपको इंडिकेट करता है कि गियर शिफ्ट हो गया, वो साउंड भी आरटीआर में नहीं था। लेकिन ओनर्स जो थे मेरे पास instagram पे फॉलो करते रहते हैं, आप भी आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से फॉलो कर सकते हैं। तो वो फॉलो करके मुझे कुछ बातें करते रहते हैं, मेरी बातें होती रहती हैं आप ही सब्सक्राइबर्स से। तो वो लोग, कुछ लोगों का कहना है कि आरटीआर के जो गियर शिफ्ट है उसमें बहुत प्रॉब्लम आ रही है, फॉल्स न्यूट्रल्स आ रहे हैं और नॉची गियर शिफ्ट हो रहा है। तो ये चीज़ अब मुझे तो फील नहीं हुई, लेकिन ओनर्स का कहना मैं थोड़ा सा ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ। वहीं एक्सट्रीम के अगर हम गियर शिफ्ट्स की बात करें तो एक्सट्रीम के गियर शिफ्ट बिल्कुल नॉर्मल है, स्लिक गियर बॉक्स कह सकते हैं। जो आप शिफ्ट करेंगे तो आपको हार्डर गियर शिफ्ट्स नहीं है, नॉर्मल एफर्टलेस गियर शिफ्ट्स हैं, बस क्लिक साउंड उसमें आता है। माइलेज की बात करें तो दोनों बाइक्स 43 kmpl से 48 kmpl तक आपको माइलेज दे सकती हैं। अगर आप अच्छे से चलाएंगे तो माइलेज आपको और बेहतर मिल सकता है। इनफैक्ट मेरी FZ 150 जिसमें FI आता था तो उसमें भी माइलेज मैं 48 से 50 तक कभी ले चुका हूँ, 53 तक कभी ले चुका हूँ। तो अगर आप इको पे राइड करते हैं, अच्छे से धीरे स्पीड पर राइड करते हैं, तो आपको माइलेज इन गाड़ियों से अच्छा मिल सकता है। और हीरो को मैं थोड़ा सा ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा माइलेज के मामले में, क्योंकि हीरो की हमेशा से ही टैगलाइन रही है fill it, shut it and forget it. तो ये टैगलाइन हो सकता है एक्सट्रीम पर भी एप्लीकेबल हो और इसका पावर टू वेट रेशियो भी अच्छा है, वेट कम है, तो माइलेज भी थोड़ा सा बाइक अच्छा देगी। अब परफॉर्मेंस के मामले में दोनों गाड़ियों में से एक गाड़ी चूज करना आपके लिए मुश्किल है। ये आपको सोचना पड़ेगा आपकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से कि आपकी क्या रिक्वायरमेंट है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपको हाईवे पे राइड करनी है, ओकेशनल राइड्स करनी है, आपको थोड़ा राइडिंग ग्रुप के साथ बाहर भी जाना है, सिटी के बाहर राइड करनी है, आउटस्कर्ट्स में राइड करनी है, ओवरऑल आपको अगर अच्छा ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए, एक्सट्रीम अच्छा परफॉर्मेंस चाहिए, तो आप आरटीआर पर जाएं, वो ज़्यादा बेहतर है। दोनों गाड़ियों में से परफॉर्मेंस के मामले में चूज़ करना बिल्कुल सिंपली अगर मैं बोलूँ एक सेंटेंस में, तो अगर आपको हाईवे पे राइड करनी है तो आरटीआर, अगर सिटी में ही राइड करनी है और नॉर्मल एक लाइट वेट बाइक चाहिए अच्छी सी सिटी में चलाने के लिए, सिर्फ परफॉर्मेंस नॉर्मल चाहिए तो एक्सट्रीम। ये सिर्फ सिंपल एक समरी आपको दे दी मैंने परफॉर्मेंस की। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है प्राइस की कि वैल्यू फॉर मनी कौन सी है। वैल्यू फॉर मनी कौन सी है ये तो आपको comparison के बाद ही जानने को मिलेगा, लेकिन अगर प्राइस की बात करें तो एक्सट्रीम 160R की जो एक शोरूम प्राइस है स्टार्टिंग वो वन लाख सेवन थाउजेंड के आसपास है और आरटीआर की जो एक शोरूम प्राइस है वन लाख सिक्स थाउजेंड के आसपास इसकी लोअर वेरिएंट की स्टार्टिंग प्राइस आपको बता रहा हूँ। फीचर्स की अगर हम बात करें तो पहली चीज बता दूं आपको, comparison कर रहा हूं और comparison में आपको बिल्कुल review की तरह डिटेल में बात नहीं कर सकता क्योंकि comparison फिर बहुत लंबा हो जाता है, बहुत से फैक्टर्स हमें कंपेयर करने रहते हैं। तो इसको मैं फीचर्स को अगर कंपेयर करने पे सिर्फ एक सेंटेंस एक लाइन आपसे बोलूंगा, Hero is not a brand of electronics and features. Hero से ये एक्सपेक्ट करना बेकार है और अगर हीरो दे भी दे तो मेरा ये सुनने में आया है बहुत ज़्यादा कि आई थ्री एस टेक्नोलॉजी जो इन्होंने दी, जितनी इलेक्ट्रॉनिकल टेक्नोलॉजीज इन्होंने दी हैं उनमें बहुत से लोगों को बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं और इनफैक्ट ओनर्स तो इतने परेशान है आई थ्री एस से कि वो बंद ही करा देते हैं उसको, उसका बटन खराब, आई थ्री एस खराब। वैसे वो मुझे बिल्कुल सेंसिबल फीचर नहीं लगता आई थ्री एस। तो फीचर्स के मामले में टीवीएस जो है वो थोड़ी ज़्यादा बेहतर है और अगर आप बाइक देखेंगे आरटीआर में आपको ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दोनों में ही ऑल डिजिटल मिलता है, लेकिन आरटीआर का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लोडेड है, zero to sixty top speed recorder, कुछ परफॉर्मेंस टाइप के आपको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और वहीं जो एक्सट्रीम का जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो बहुत बेसिक सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, ऑल डिजिटल क्लस्टर है लेकिन बेसिक क्लस्टर है। अब हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो फैक्टर है कंफर्ट। क्योंकि आप सिटी में चलाने के लिए ले रहे हैं, रोज डेली यूज के लिए ले रहे हैं, तो आपको कंफर्ट भी अच्छा चाहिए कि आपके बैक पेन्स ना हो, शोल्डर पेन्स ना हो। तो कंफर्ट की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले आपका ध्यान जाएगा सस्पेंशन पर। दोनों में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन फ्रंट में मिलते हैं और रियर मोनोशॉक सस्पेंशन मिलता है। एक्सट्रीम का जो सस्पेंशन है वो उसकी ट्यूनिंग बिल्कुल परफेक्ट है हैंडलिंग और कंफर्ट के बीच की, यानी कि बिल्कुल मीडियम ट्यून्ड सस्पेंशन है। अगर आप हाईवे पे जाएंगे तो आपको काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी देगा, कॉर्नरिंग करेंगे तो अच्छी स्टेबिलिटी देगा, और वहीं अगर आप सिटी में कॉलोनीज में राइड करते हैं थोड़े ख़राब रोड्स पे, तो वहाँ पे भी आपको जो पॉट होल्स हैं, जो बम्प्स हैं, वो इजीली एब्जॉर्ब कर लेगा। वहीं आरटीआर का जो सस्पेंशन है वो थोड़ा सा रेयर सस्पेंशन सॉफ्टर साइड पर ट्यून्ड है। सॉफ्टर साइड पर ट्यून्ड होने से कंफर्ट थोड़ा हाईवे पे जो है बाउंसी हो जाती है व्हीकल, लेकिन कॉलोनीज में और ख़राब रोड्स पर आपको कंफर्ट दोनों में ही मिल जाएगा। तो सस्पेंशन सेटअप दोनों का लगभग टक्कर का है। लेकिन अब हम बात करते हैं सीट की। सीट के हिसाब से आरटीआर थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आरटीआर में आपको ज़्यादा सीटिंग रूम मिलता है, सीटिंग की जगह ज़्यादा है, और पिलियन कंफर्ट भी आपको आरटीआर में ज़्यादा बेहतर मिलेगा, क्योंकि पिलियन में जो आरटीआर की सीट है वो बिल्कुल फ्लैट सीट आपको मिलती है। वहीं एक्सट्रीम में जो आपको सीट मिलती है वो थोड़ी सी स्लोप में मिलती है, और स्लोप में सीट होने की वजह से क्या होता है कि ब्रेकिंग के टाइम जो पिलियन होता है वो राइडर के ऊपर पूरा अपना वेट डाल देता है। ब्रेकिंग की अगर हम बात करें तो ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, लेकिन अगर मैं एक्सट्रीम के मैंने ब्रेकिंग देखी तो एक्सट्रीम की ब्रेकिंग में इनिशियल बाइट है, यानी कि प्रोग्रेस जो है ब्रेक्स की जो मतलब इनिशियल बाइट है, जैसी आप दबाएंगे ब्रेक को उसी टाइम ब्रेक रिएक्ट कर देगा। लेकिन आरटीआर में क्या चीज़ है, आप ब्रेक को दबाएंगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा ब्रेक लीवर पर। आरटीआर के जो ब्रेक्स हैं वो थोड़ी सी इनिशियल बाइट लैक करते हैं, लेकिन अगर आप दबाएंगे उन्हें तो वो पावरफुल तो हैं। और एबीएस आपको दोनों ही बाइक्स में सिंगल चैनल मिलता है जो कि फ्रंट व्हील पर वर्क करेगा। तो पूरे सभी फैक्टर्स को मैंने कंपेयर करके आपके सामने रख दिया। ये चीज़ आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करती है। इनफैक्ट अगर मेरी रिक्वायरमेंट है कि मुझे सिर्फ सिटी में चलाना है, परफॉर्मेंस से मुझे मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ एवरेज चाहिए, एक नॉर्मल बाइक चाहिए, तो मैं हीरो की एक्सट्रीम पे चले जाता। और अगर मुझे परफॉर्मेंस ही परफॉर्मेंस चाहिए तो मैं आरटीआर पर चले जाता। तो ये कंप्लीटली आपकी रिक्वायरमेंट्स पर डिपेंड करता है। पर अगर ओवरऑल मैं बोलूं, ओवरऑल कौन सी बाइक बेहतर है, ओवरऑल आप आरटीआर पर जाएं, आरटीआर आपको ज़्यादा बेहतर फील देगी, ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस के मामले में। अगर आपको सिटी में चलानी है तो आप एक्सट्रीम पर जाएं, लेकिन ओवरऑल फीचर्स, कंफर्ट, इंजन, हर चीज़ को मिला के आरटीआर ज़्यादा बेहतर यहाँ पे आपको बाइक देखने को मिलती है। और इस comparison में आरटीआर जीत जाती है। लेकिन जीतने का मतलब ये नहीं कि एक्सट्रीम और आरटीआर आपके सामने रखेंगे तो आप हमेशा आरटीआर पिक करेंगे, ऐसा नहीं है, ये आपकी रिक्वायरमेंट्स पर डिपेंड करता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, ये comparison यहीं खत्म करते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना ना जाएं, और सब्सक्राइब भी कर लिया है तो बेल आइकन को दबा दीजिएगा। और साथ ही नीचे instagram id का लिंक है, कोई क्वेश्चंस हो तो पूरी वीडियो देखकर कोई क्वेश्चंस हो तो आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप आके फॉलो करके क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। So guys thanks for watching, stay tuned till then wait for my next upcoming interesting videos.